तो दोस्तों, जिसका आप सभी लोगों का बेसब्री से इंतज़ार था, वो आपकी जो सम सेमेस्टर की परीक्षाएँ हैं उनकी डेट जारी कर दी गई है। और इस नोटिस में बताया गया है कि आपकी परीक्षाओं का जो फॉर्म है वो कब से होगा और आपकी परीक्षाएँ कब से कंडक्ट करवाई जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, ये नोटिस जो है ये दिनांक छः अप्रैल यानी कि आज ही जारी किया गया है। तो हम लोग इस नोटिस को ध्यान से एक एक करके देखेंगे, इस नोटिस में क्या बताया गया है और कब से क्या आपको कैसे करना है। तो इन सारी चीज़ों की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स की जो प्रोफेसर राजेंद्र सिंह Rajju bhaiya University है, इनकी ओर से एक नोटिस जारी किया गया है और इस नोटिस में आप सभी लोगों को बताया गया है कि आपकी जो सम सेमेस्टर की परीक्षाएँ हैं वो कब से कंडक्ट करवाई जाएंगी। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं और इसके लिए क्या जारी किया गया है आप लोग देखें। यहाँ पर विश्वविद्यालय के समस्त पाठ्यक्रमों की सम सेमेस्टर परीक्षाओं हेतु, यानी कि जो इवन सेमेस्टर की परीक्षाएं होनी है, अभी जो है कुछ दिन पहले ही जो सारे कोर्सेज़ के ऑड सेमेस्टर यानी कि विषम सेमेस्टर की परीक्षाएं थी उनका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पर सम सेमेस्टर की भी जो है सारी चीज़ें अब जारी हो चुकी हैं कि आपके एग्ज़ाम जल्द से जल्द करवाए जाएं। तो यहाँ पर सम सेमेस्टर की परीक्षाओं हो हेतु जो परीक्षा फॉर्म पूरित करना है उसके संबंध में ये नोटिस जारी किया जा रहा है। यानी कि आपके एग्ज़ाम से पहले आप सभी को पता होगा कि एक फॉर्म फिल करवाया जाता है। तो ये जो इवन सेमेस्टर की एग्ज़ाम्स होने वाले हैं यानी कि आपके सम सेमेस्टर के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, इनको लेकर के एक फॉर्म आपको फिल करना होगा। तो यहाँ पर नीचे देखिए, यहाँ पर मेंशन किया गया है, कृपया अवगत कराना है कि विश्वविद्यालय द्वारा संचालित समस्त पाठ्यक्रमों की जितने भी पाठ्यक्रम हैं, जितने भी कोर्सेस हैं, सभी की सम सेमेस्टर परीक्षाएं दिनांक 22 मई 2023 से संपन्न कराई जानी है। यानी कि आपकी जो परीक्षाएं हैं वो 22 मई से स्टार्ट हो जाएंगी। यहाँ पर डेट भी इन्होंने मेंशन कर रखा है कि आपकी जो परीक्षाएं हैं सम सेमेस्टर की परीक्षाएं वो 22 मई से शुरू की जाएंगी। ठीक है, उक्त पाठ्यक्रमों में अध्ययनरत छात्र छात्राओं की जो परीक्षा फॉर्म ऑनलाइन किए जाने हेतु निम्न निम्नानुसार समय सारणी निर्धारित की जाती है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप सभी लोगों का एक डाउट ये तो क्लियर हो जाता है कि पहली चीज़ तो आपकी परीक्षाएं जो हैं वो 22 मई से करवाई जाएंगी। तो आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा, यहाँ से बहुत ज़्यादा टाइम नहीं बचता है आपके पास। जो भी समय है आप अपनी जो प्रिपरेशन है उसको अच्छे से करिए ताकि आपका एग्ज़ाम भी अच्छा हो, आप अच्छे मार्क्स गेन कर पाएँ आपके एग्ज़ाम में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो पाठ्यक्रम दिया गया है यहाँ पर समस्त स्नातक एवं परास्नातक, यहाँ पर जो यूजी कोर्सेस हैं यानी कि BA BSc BCom और जो पीजी कोर्सेस हैं MA MSc MCom के लिए उनकी जो परीक्षाएं हैं उनके लिए भी जो है कि फॉर्म पूरित करवाया जा रहा है। ठीक है, तो उनसे भी यहाँ पर जो है कि फॉर्म ऑनलाइन करवाया जाएगा, जो यूजी के हैं और पीजी के हैं दोनों के लिए, क्योंकि जो स्नातक और परास्नातक हैं सभी के लिए यहाँ पर बताया गया, ठीक है। उसके बाद में इसी के साथ साथ में आपको डेट अगर हम बताएं तो डेट जो है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि डेट क्या रखी गई है इसके लिए। तो डेट के लिए यहाँ पर आप लोग देखेंगे, अगर हम लोग डेट की बात करते हैं तो डेट अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पर तो डेट में जो है कि 10 जो है कि अप्रैल से लेकर के आपकी 24 अप्रैल तक जो है कि आप जो है ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं डेट दी गई है और ये डेट सभी के लिए है, यूजी कोर्सेज़ के लिए भी है और पीजी कोर्सेज़ के लिए भी है, ठीक है। यानी कि BA, BSc, MA, MSc, MCom सभी के लिए है, जो कि यूजी पीजी दोनों के लिए है। समस्त संस्थागत, ठीक है, भूतपूर्व, बैक पेपर और प्राइवेट भी, जो भी जितने भी ये फॉर्म हैं ये सारे यहाँ पर फिल करवाए जाएंगे, चाहे वो बैक पेपर का हो, संस्थागत का हो या प्राइवेट का हो, ठीक है। सभी के लिए यहाँ पर जो है कि जारी कर दिया गया है नोटिस। ये जो परीक्षाएं हैं वो सम सेमेस्टर की हैं, जो बच्चों का बैक पेपर था उनके लिए भी है ये, ठीक है। तो अगर आपका बैक पेपर है तो आप अपने कॉलेज में ज़रूर संपर्क करें। और दूसरी चीज़ है कि यहाँ से कन्फ्यूज़न बिल्कुल भी ना क्रिएट करें, जिनका बैक पेपर वो भी फॉर्म भरें, ठीक है। तो आप सभी लोगों के एग्ज़ाम जो है फिर से कंडक्ट करवा लिए जाएंगे। दूसरी चीज़ यहाँ पर नीचे दी गई है, तो डेट आप लोगों को पता हो गया कि जो है कि 10 अप्रैल से ये शुरू हो जाएगा फॉर्म भरना और 24 अप्रैल तक चलेगा, यानी कि आपके पास टोटल 14 डेज़ रहेंगे। इन्हीं दिनों में यानी 14 दिनों में ही आपको क्या करना है, फॉर्म फिल करवा देना है। अदरवाइज़ आपके फॉर्म फिल नहीं होंगे तो आपको परीक्षा से वंचित किया जा सकता है, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं जिनका भी इवन सेमेस्टर है उन सभी लोगों को तो फॉर्म भरना ही भरना है। यहाँ पर बैक पेपर वालों के लिए भी और भूतपूर्व यानी कि जो एक्स स्टूडेंट हैं उनके लिए भी मेंशन किया गया है। सो अभी सभी स्टूडेंट्स को सूचित कर देता हूँ मैं यहाँ से, जितने भी आपके फ्रेंड्स हों, क्योंकि आप लोगों में एक जो है कि कोई एकता नहीं रह गई है, आप लोग वीडियो को शेयर करते नहीं हैं। फिर दोस्त आपके मिलेंगे वो कमेंट करेंगे हमें तो पता ही नहीं चला कि बैक पेपर का फॉर्म आया था, हम भरे ही नहीं, अब सर क्या करें। तो अब इसमें सर क्या करेंगे, आपने नहीं फिल किया है, आपको एग्ज़ाम देना है, आपको कोई चिंता नहीं कि हमारा एग्ज़ाम कब होगा, हमारी डेट क्या है, आपको खुद ही नहीं पता चलता कब क्या होता है, तो सर क्या करेंगे इसमें। तो ये सारी चीज़ें आप सभी लोगों को ध्यान में रखते हुए जो है कि वीडियो को शेयर भी करना और अपने मित्रों तक नोटिस तो कम से कम भेज ही सकते हो। अगर कोई नहीं अपडेट रहता है तो आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि आप कर सकते हैं, अदरवाइज़ सबको रहना चाहिए। अगर आपका करियर है तो आपको उस पर ध्यान देना होगा, ठीक है। सो दूसरी चीज़ें यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो एम आई एस चालान है उसके अकॉर्डिंग जो है आपकी परीक्षा शुल्क जमा करने की जो अंतिम तिथि रखी गई है वो यहाँ पर 28 अप्रैल तक रखी गई है, ठीक है। यानी कि जो आपकी लेट फीस वगैरह उसके लिए यहाँ पर बताया गया है। तथा जो भी स्टूडेंट्स हैं परीक्षा फॉर्म सभी लोग निर्धारित तिथि के अंदर ही कर दीजिए, ठीक है। जो भी शुल्क है आपकी उससे क्या करिए, आप उसमें ट्रांसफ़र कर दीजिए ताकि जो आपका जो एग्ज़ाम है वो सबमिट हो सके, ठीक है, आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो सके। तो यहाँ पर सारी चीज़ें आपको मैंने बता दिया है। जो भी चीज़ें अगर इसमें भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। अदरवाइज़ अभी आप लोग दोस्तों तक शेयर करेंगे तो ठीक है, नहीं करेंगे तो फिर आपके बहुत सारे मित्रों का छूट जाएगा और फिर वो अगले सेमेस्टर में करेंगे। कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं कि दो दो बैक लगा होता है, उनको फिर भी नहीं पता होता है, बैक फॉर्म भर के भूल जाते हैं कि हमारा बैक पेपर कब होगा और नहीं पेपर देते हैं। इतनी लापरवाही भी अच्छी नहीं होती है, ठीक है। और फिर आप लोग पूछेंगे अब क्या होगा, अब सर क्या करें, क्या होगा। सो इन सारी चीज़ों को लेकर के आप लोगों को मैं बता रहा हूँ, ठीक है। अगर आप लोगों को वीडियो में नहीं अच्छा लग रहा है तो आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं। एंड बस इतना ही हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।